कहते हैं कि रिश्ता तब साथ चलता है जब मामला बराबरी का हो या फिर रिश्ते बराबरी से निभाए जाएं। UTTAR PRADESH की राजनीति में भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। BJP बड़े भाई के रूप में है तो RLD छोटे भाई के रूप में। और RLD के ही एक नेता ने मुख्यमंत्री को हाल ही में गाज़ियाबाद में हुआ उनके कार्यक्रम को लेकर चिट्ठी लिख दी है और साफ तौर पर मंच पर बराबरी की मांग की है, क्योंकि दोनों ही पार्टी का लोकसभा के चुनाव से पहले गठबंधन हुआ था और तब दोनों ही पार्टी एक दूसरे के साथ निभाते हुए बहुत अच्छे से नज़र आ रही थी। लेकिन अब जब उपचुनाव से पहले लगातार दौरे चल रहे हैं मुख्यमंत्री के, तो RLD को एक तरीके से किनारा कर दिया गया है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए राष्ट्रीय लोकदल के जो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं माइनॉरिटी सेल के इंद्रजीत टीटू जी, वो मौजूद हैं। टीटू जी, आपने कहा ने एक लेटर लिखा है मुख्यमंत्री जी को, उसमें आपने साफ तौर पर ये मांग की है कि मंच पर बराबरी का हिस्सा दिया जाए। रिश्ता बड़े भाई छोटे भाई का ज़रूर है, लेकिन रिश्ते तभी कामयाब होते हैं जब सही मायने में दोनों तरफ से निभाया जाए। ऐसा क्या लगा आपको कि जो आपने चिट्ठी लिखी, क्योंकि लग रहा है कि आपका दर्द छलका है कि RLD का हमने खुद देखा था कि मंच पर कोई भी नेता मौजूद नहीं था।
देखिए, एक तरफ देश के प्रधानमंत्री जी हैं जिन्होंने चौधरी चरण सिंह जी को कितना बड़ा सम्मान दे के हमारे नवाजा, और मेरे नेता को इतना बड़ा निर्णय लेना पड़ा कि उनको एनडीए का पार्ट बनना पड़ा, और आज वो केंद्रीय मंत्री हैं। कुछ सीखना चाहिए। गाजियाबाद में माननीय मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम हो और पश्चिमी UTTAR PRADESH में कार्यक्रम हो और 10 सीटें जो हमारे लिए एक चैलेंज का विषय है, उसमें राष्ट्रीय लोकदल का एक भी नेता ना हो। कभी हम सत्ता में रहें चाहे विपक्ष में रहें, हमने कभी मुद्दा नहीं छोड़ा है। चाहे किसान का मुद्दा हो, गन्ने पेमेंट का मुद्दा हो, युवा का मुद्दा हो, व्यापार का मुद्दा हो, हमने हमेशा संवेदनशीलता से उठाया है। जब संघर्ष हम करेंगे तो सम्मान भी हमें चाहिए। मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, मुझे BJP का सारे नेता, सारे विधायक, सांसद, केंद्रीय मंत्री सुनील शर्मा जी, नरेंद्र कश्यप जी पर्सनल तौर पे जानते हैं। सांसद जी मेरे पड़ोस में कभी ना रहते हैं। मैं चाहता तो मंच पे चढ़ जाता। मैंने अपनी बात नहीं करी है, मैंने सभी कार्यकर्ता और नेता की बात करी है। सम्मान हमेशा सवाया होके वापस आता है। हम सम्मान मिलना चाहिए, हम इसके हकदार हैं और गठबंधन धर्म निभाना चाहिए। ये जरूरी है क्योंकि जातिगत आधार से देश, प्रदेश अध्यक्ष, शहर अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने जाते हैं। आप शहर विधानसभा में चुनाव लड़ना चाहते हैं, आप जातिगत आधार पे आप संख्या बनाइए, कौन से आदमी को कहाँ मंच बनाना है। हम ये चाह रहे सभी नहीं जा सकते मंच पे, लेकिन जो तो भी आप एक जो भी प्रोटोकॉल के तहत आप कर सकते हो वो करना चाहिए। मेरा दर्द है।
अच्छा, दर्द तो आ, मानता हूँ, लेकिन पार्टी के स्तर पर जब खुद बातचीत हो रही है, बैठक हो रही है, चुनाव से पहले की रणनीतियाँ तैयार की जा रही हैं, उसी बैठक में भाजपा के लोग मौजूद हैं, लेकिन RLD के लोग उस बैठक के अंदर नहीं होते हैं। ऐसा लगता है कि पार्टी जो है RLD को एक्सेप्ट नहीं कर रही है।
देखिए, एक्सेप्ट ना करती होती तो केंद्रीय मंत्री नहीं बनते रहे हमारे जयंत चौधरी जी। और जब से लगे मुझे बैठ ही नहीं रहे जयंत जी, विदेश से लेकर और हर कोने में जा रहे हैं, काम कर रहे हैं। कल को मेरे नेता पे क्वेश्चन उठे, मैं नहीं चाहूँगा, क्योंकि कल को कह जी आपके वार्ड में, जिस वार्ड में लोकदल का नेता रह रहा था, जिस विधानसभा में रह रहा था, वहाँ से वोट नहीं मिला हमारे को BJP को, कल को क्वेश्चन मार्क उठेगा। लेकिन मेरा कार्यकर्ता, मेरा भाई, मेरा साथी नेता तभी बूस्टअप होएगा, कार्यकर्ता उसको सम्मान मिलेगा। जब सम्मान ही नहीं मिलेगा तो जो हमें करना है वो मेरे नेता के लिए करना है, मेरे अपनी पार्टी के लिए करना है, लेकिन सम्मान तो जरूरी है ना।
लेकिन BJP का जो नेतृत्व नेतृत्व है ना, वो बहुत शातिर है, मतलब पॉलिटिकल जिसको शातिर कहा जाता है। उन्होंने चौधरी चरण सिंह जी को एक जो है भारत रत्न दिया और पार्टी में आप लोग तुरंत शामिल हो गए। तो उसका ऐसा लगता है कि जैसे ज़बरदस्ती आप लोग भाग करके शामिल हुए, शायद इसी वजह से ये सम्मान की कमी मिल रही है आप लोगों को।
नहीं, हमने करके भी दिखाया है। और ऐसा नहीं है जयंत चौधरी जी को आज अपनी पहचान की जरूरत नहीं है, उन्हें विरासत में बहुत कुछ मिला है। हमें दो सीटें दी, हम दोनों जीत के दिखाई। और आज जो हम उनको केंद्रीय मंत्री का दर्जा दिया है, किस कैपेबिलिटी से उनकी पढ़ाई लिखाई आज काम आ रही है। आज प्रधानमंत्री जी को मैं बोलते हुए देख रहा था सुबह, उन्होंने जयंत चौधरी जी का नाम कोड करके कहा कि स्किल पे हमारे जयंत चौधरी जी काम कर रहे हैं। उन्होंने लोकदल नहीं कहा कि लोकदल के नेता काम कर रहे हैं, उन्होंने स्किल का उदाहरण देते हुए कहा कि जयंत चौधरी जी हमारे साथ काम कर रहे हैं स्किल का। तो ये बहुत बड़ी बात है, ये छोटा सम्मान नहीं है, लेकिन कार्यकर्ता भी सम्मान का भूखा है। जरूर हमको, मेरी कहना है कि मुझे चढ़ाए ना चढ़ाए, लेकिन लोकदल के कार्यकर्ताओं को जरूर मंच पर स्थान मिलना चाहिए।
अच्छा, अगला सवाल ये कि 10 सीटों पर आप कह रहे हैं कि चुनाव है, शहर में पंजाबी समाज का एक अच्छा खासा वोट बैंक है, तो आपको नेगलेक्ट करके BJP ऐसा तो नहीं है कि कहीं अपना नुकसान करने जा रही है इस तरीके का?
देखो, नफ़ा नुकसान तो पब्लिक के हाथ में है, और आज मैं अगर अपनी बात पंजाबी समाज की बात करूंगा तो मेरी बात डाइवर्ट हो जाएगी। आज मेरा तो कहना काल इतना ही है कि आप सम्मान दीजिए, सम्मान हमेशा सवाया होके आएगा। मैं दावे से कह रहा हूँ, चौधरी जयंत सिंह जी का गाजियाबाद कार्यक्रम लगेगा या हमारे किसी का कार्यक्रम कार्यक्रम लगेगा लोकदल का, मैं मंच पे BJP के सभी नेताओं को निमंत्रण देके मैं खड़ा रहूंगा, उनको कुर्सी दूंगा।
वीर जी, अभी एक कार्यक्रम लगा था देहात में, RLD वालों के अलावा भाजपा को कोई दिखाई नहीं दिया, निवाड़ी में लगा हुआ था कार्यक्रम।
ऐसा है, मैं आपको अब जब कह रहा हूँ आज ये बात कि अब लोकदल का कोई कार्यकर्ता होगा, मेरा पर्सनल इन्विटेशन जाएगा, मैं खड़ा रहूंगा, मैं BJP के नेता को कुर्सी दूंगा।
अच्छा, एक सवाल और कि 10 सीटों पर चुनाव है, उसमें से RLD 2 सीटों पर दावेदारी मांग रही है, एक मीरापुर वाली सीट, दूसरी खैर की सीट।
नहीं, गाजियाबाद भी मांगा है।
गाजियाबाद ही मांगा है, उम्मीद है मिलने की?
देखो, उम्मीद पर दुनिया कायम है। उम्मीद किसने क्या सोचा था कि स्किल को लेके जर्मन तक मेरे नेता जाएंगे, जब जागे जब ही सवेरा। ऐसा नहीं है, रास्ते बंद नहीं है, रास्ते खुले हैं अभी।
तो आपको लग रहा है कि दो सीटें मिलेंगी, मतलब जिसके जो एक फौरी तौर पर माना जा रहा है?
नहीं, ये निर्णय तो देखो हाईकमान का है, हमारा काम है अपनी बात मजबूती से रखना। हमने तीन सीटें मांगी है, जो हाईकमान तय करेगा हम उस पर लड़ेंगे और मेहनत करेंगे और जो हम पे विश्वास होगा उस पर खरा उतरेंगे।
फिर से आपके पत्र पर लौटते हैं, पत्र पर कार्रवाई नहीं हुई क्योंकि आपने तो संगठन के से लेकर के प्रदेश के अध्यक्ष तक को वो चिट्ठी भेजी है। क्या कुछ रिप्लाई आया है? अगर नहीं होता है तो आगे आप लोग किस जो है वो मंच पर अपनी बात को रखेंगे?
कई दफ़ा क्या होता है, हर आदमी का अपना टेस्ट है। मेरा तीस साल का राजनीतिक और सामाजिक जीवन में मैं गाजियाबाद सिंह सभा में भी मुख्य भूमिका में हूँ। मैंने अखबारों में छपने के लिए काम नहीं करा है। मैंने अगर सम्मान की लड़ाई कोई चालू करी है तो मैंने खाली ट्वीट भी करा है और ईमेल भी करा है BJP के यूपी कार्यालय को, और मैं पर्सनल तौर पर भी प्रदेश अध्यक्ष जी से बात करूंगा, उनको चिट्ठी पर्सनल तौर पर व्हाट्सएप करूंगा और मुझे आशा है कि मैं अपनी मेरी जीत होगी और अगले कार्यक्रम में लोकदल के नेताओं को सम्मान मिलेगा।
देखिए, ये हमारे साथ इंद्रजीत सिंह जी थे जो कि मुख्यमंत्री को उन्होंने हाल ही में हुए कार्यक्रम को लेकर के पत्र लिखा था। वो अभी भी आश्वस्त हैं कि BJP आगे के कार्यक्रम में RLD की इस तरीके की अनदेखी नहीं करेगी और जो पत्र लिखा गया है इस पर वाकई हाई कमान स्तर पर और पार्टी और संगठन के स्तर पर कार्रवाई जरूर होगी, या यूं कहें कि उस पत्र का संज्ञान लिया जाएगा। कैमरा पर्सन सनी के साथ मैं लोकेश राय, Bharat Samachar, गाजियाबाद।